गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज का टॉपिक है होल्ड बैक और बैक स्टॉप। दो अलग अलग डिवाइस हैं, ये कन्वेयर सिस्टम में यूज़ होता है, safety डिवाइस के नाम से जानते हैं हम लोग। Con conveyor belt safety device, hold back और back stop. Hold back gear में लगा रहता है और back stop अलग से लगाया जाता है, लेकिन दोनों का काम यही है। ये इंक्लाइंड बेल्ट के ऊपर में जो गियर बॉक्स हेड पुल्ली में लगा रहता है और ज़्यादा इंक्लाइंड बेल्ट रहता है तो कभी पावर कट हो गया या कोई प्रॉब्लम आ गया, सिस्टम बंद हो गया, तो जो मटेरियल उस पर लोडिंग रहता है वो रिवर्स ना हो, उसके लिए वो रोकता है। और जैसे ज़्यादा मटेरियल हेवी क्वांटिटी में आपका इंक्लाइंड बेल्ट में लंबा बेल्ट में रहेगा तो रिवर्स होकर के पूरा मटेरियल गिर जाएगा, अगर इकट्ठा हो सकता है, किसी को नुकसान भी हो सकता है। और कन्वेयर में काम करते हुए या हाउसकीपिंग स्पिलेज वगैरह ज़्यादा मात्रा में हो सकता है। तो इस सबको safety में ध्यान रखते हुए इस डिवाइस को कन्वेयर में लगाया जाता है। वो बैक होल्ड को अलग से एक इक्विपमेंट रहता है जिसमें आपका लगाया जाता है ड्राइव पुल्ली का अपोजिट में और उसको लॉक किया जाता है। और hold back gear coupling में गियर का बॉक्स में लगाया जाता है। जिधर में गियर कपलिंग है इनपुट में लगा हुआ, उसका सेम उसी का अपोजिट वाला शाफ्ट में इनपुट का जो शाफ्ट होता है गियर का इनपुट शाफ्ट, उसका जस्ट गियर कपलिंग का अपोजिट होल्ड बैक रहता है, जो आपका क्लॉकवाइज में चलता है कन्वेयर में तो उसको चलता रहता है। और जैसा ही वो रिवर्स में पावर कट हुआ या कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो उस स्थिति में ये कन्वेयर को होल्ड करके रखता है, रोक देता है और आपका कन्वेयर रिवर्स नहीं हो पाता है। उस स्थिति के लिए इसको लगाया जाता है। कभी-कभी स्टील प्लांट में और सीमेंट प्लांट में देखा गया है कि उधर में ज़्यादातर पावर का प्रॉब्लम होता है या ऐसा कुछ स्थिति होता है तो उसमें होल्ड बैक लगाया जाता है। होल्ड बैक लगाने का बहुत ही होल्ड बैक बहुत ही फ़ायदा है। ये होल्ड बैक में मुख्यतः जैसे माल को ट्रांसमिट करने के लिए कन्वेयर लगाया जाता है, जब एक एक स्थान से दूसरे स्थान को या माइंस में लगा रहता है, उसको अगर ट्रक वगैरह ढोएगा तो उसका कॉस्ट ज़्यादा रहता है, और उसका ट्रक का टायर का खर्च रहेगा, उसका फ्यूल लगेगा, मेन पावर लगेगा। उसके जगह पे ये कन्वेयर सिस्टम लगा रहता है। कन्वेयर सिस्टम से बहुत ही आसानी से और कम खर्च में मटेरियल को, रॉ मटेरियल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफ़र किया जाता है। इसके लिए conveyor belt का इस्तेमाल किया जाता है। और कन्वेयर को बचाव के लिए बहुत से safety डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें Holdback और back stop ये भी एक safety device के रूप में ही काम करता है। Safety device का प्रयोग पहले नहीं होता था, लेकिन अभी नया न्यू मॉडर्न टाइप का ये इक्विपमेंट है। ये स्लिंग डिस्क रहता है और उसके अंदर में बेरिंग रहता है जो वन साइड ग्रिप जैसा रहता है। जो चलने के बाद में क्लॉकवाइज चलेगा तो ग्रिप छोड़ देता है, वो चलता है और जैसा ही वो रिवर्स होगा तो ग्रिप पकड़ लेता है, रिवर्स होने नहीं देता है और सिस्टम को आपको सुरक्षा देता है। Holdback का उपयोग मेन गियर बॉक्स में ही रहता है और आपका जो back stop है ये अलग डिवाइस है, इसका आपका डायरेक्ट हेड पुली में अपोजिट साइड में लगाया जाता है।